हाई दोस्तों, नोकिया इंडिया ने अपना एक बजट सेग्मेंट का एक नया शांदार स्मार्टपोन लॉंज वन इसे बेतरिन स्पेसिफिकेशन के साथ में कमपनी ने पेश किया है और इसकी कीमत भी काफी किफायती रखी गई है 6.5 इंच की लाज वाटर डॉप नॉज डिस्पले मिलती है जिसका रेजूलेशन जो है 1600 इंटु 720 पिक्सल है 20 रेश्टो 9 का जो है एस्पेक रेश्यो है और 180 हर्ट का जो है टस्स सैंप्लिंग रेट मिलता है और रिप्रेश रेट जो है 90 हर्ट का है Nokia G21 की जो डिस्पले है साइड में बेजल लेस है और इसमें 400 नेट्स की जो है पिक ब्राइटनेस मिलती है Android 11 पर ये काम करेगा और साथी में जो है दो साल तक जो है इसमें Android अपडेट भी मिलेगा इसमें जो है Android 12 और Android 13 सामिल है प्रोसेसर की बात कर तो Unisoc का T606 चिपसेट दिया गया है जो कि इसे जो है पावर देने का काम करेगा 4GB RAM और 6GB RAM पर ये लाउंच हुआ है और 64GB और 120GB स्टोरेज सपोर्ट का जो है आपको विकल्प मिलता है Micro SD कार के दौर आप इसे बढ़ा सकते है Triple Rear Camera Setup दिया गया है और फोन पे Back Panel पे जो है Flash के साथ में 50MP का Primary Sensor भी जा गया है जिसका Aperture जो है F1.8 है साथी में 2MP का Micro Sensor और इसमें जो है Aperture वाला 2MP का Depth Sensor भी मिलता है इसे तरह Selfie और Video Calling के लिए 8MP का Front Camera भी मिलता है Connectivity के लिए 3.5 headphone jack मिलता है NFC और इसमें जो है Side Mounted Side Panel पर जो है Finger Pin Sensor भी मिलता है इसमें Face Unlock का भी Feature मिलता है 5050 mAh के दमदार बैटरी मिलती है जो के 18W Fast Charging को सपोर्ट करती है और 3 दिनी तक जो है Battery Backup का जो है Company का दावा है रही बात इसके कीमत की तो ये जो है इसकी कीमत रखी गई है सिर्फ 12999 रुपए जिसमें जो है 4GB और 64GB का वेरियंट मिलेगा और 6GB वेरियंट की कीमत जो है 14999 रुपए है इसमें जो है Blue और Dusk Color में आपी से खरी सकते है तो Nokia का जो है जानदार फोन भारत में उपलब्द कराए गया है तो अगर आपका बजट इसे रेंज का होगा तो Nokia का ये फोन आपके विकल्पर में शामिल हो जाता है ये फोन आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रू बताएं और इसी तरह के नए पॉड़की जान करें चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेर ज़िए करें